हेलो एवरीवन बेटा आज हम स्टार्ट कर रहे हैं न्यू चैप्टर जिसका नाम है business environment chapter number three. तो इस चैप्टर में जैसे चैप्टर का नाम है वही आपको सजेस्ट करता है कि हमें पढ़ना क्या है। बेटा पहले चैप्टर टू अलग है। चैप्टर वन किसके ऊपर है? Nature and significance of management. Second किसके ऊपर था? प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट। और जब मैं चैप्टर थ्री करा रहा हूँ ये क्या है? Business environment. अब बात को ध्यान से समझना, ये जो तीन चैप्टर हैं अभी ये तीसरा इन दोनों से इसका कोई लेना देना नहीं है, और अगले जो चैप्टर है planning, organising, staffing, directing and control, इसका तो किसी से भी कोई लेना देना ही नहीं है, तो बिल्कुल ही अलग। सबसे पहले जो चैप्टर का नाम है वही हमारा क्वेश्चन है, what do you mean by business environment. बेटा आपको पता है एनवायरनमेंट का मतलब क्या होता है? सराउंडिंग्स। बिजनेस एनवायरनमेंट का मतलब बिजनेस के सराउंडिंग्स। मैं बिजनेस के सराउंडिंग्स की बाद में बात करता हूँ, मैं पहले आपके एनवायरनमेंट की बात करता हूँ। क्या आपके आसपास के एनवायरनमेंट से, सराउंडिंग से आपकी लाइफ पे अफेक्ट आता है? कि आसपास एयर क्वालिटी कैसी है, वाटर क्वालिटी कैसी है, रोड कैसी बनी हुई है, सैनिटेशन है या नहीं, इन सारी चीज़ों से आपकी लाइफ में अफेक्ट आता है। जितना ज़्यादा पोल्यूशन उतने ज़्यादा हेल्थ इशू हो सकते हैं। जितना अगर आसपास का आ, आपके सराउंडिंग्स क्लीन है उतनी आपके हेल्दी होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। सेम बिजनेस के साथ है, काम खत्म। बिजनेस एनवायरनमेंट का मतलब बिजनेस की सराउंडिंग्स, जिससे किस पे इम्पैक्ट आ सकता है? बिजनेस पे। अब मैं आपसे पूछूंगा कि आपको क्या लगता है बिजनेस के सराउंडिंग्स में कौन कौन से लोग आते हैं जो बिजनेस को इम्पैक्ट कर सकते हैं, कौन कौन सी चीजें जो? दो आंसर आए मेरे पे, एक आंसर आया कंज्यूमर, एक आंसर आया कॉम्पिटिटर। आप खुद बताओ क्या कंज्यूमर चेंज होने से और कॉम्पिटिटर चेंज होने से मेरे बिजनेस पे इम्पैक्ट आता है या नहीं आता? एक एग्जांपल मैं तो बार बार देता हूँ, बताओ एयरटेल जब तक जियो नहीं था, एक जीबी नेट के एक महीने के कितने ले रहा था? ढाई सौ रुपये। एक कंपटीशन बढ़ा और उसको महीने के, मतलब जो महीने के वो एक जीबी के लेता था ना, अब उसने कहा एक महीने के मुझे दो सौ रुपये ही दे दो, और एक जीबी तो महीने के छोड़ो, हर दिन डेढ़ जीबी लो और अनलिमिटेड फोन कॉल अलग लो। This is business environment. बेटा ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, एक एग्जाम्पल नहीं है। बड़े बड़े बिजनेस चलते क्यों हैं या डूबते क्यों हैं? खाली बिजनेस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। बेटा एक एग्जाम्पल मैंने कंपटीशन का दिया। कितनी बार ऐसा होता है आपका बिजनेस फ्लरिश कर रहा है, सब बढ़िया चल रहा है। अभी मैं शार्क टैंक देख रहा था, उसमें कोई फेसबुक पे एक किसी ने अपना पेज बनाया, उसका बिजनेस इतना फ्लरिश कर गया, इतना फ्लरिश कर गया कि दस या बारह करोड़ उसके कम से कम सब्सक्राइबर हो गए थे। समझना भाई सब नेक्स्ट लेवल इनकम हो रही थी, पता नहीं कितने ही लाखों करोड़ों में वो मतलब कमा रहा था। हुआ क्या, उसका पेज फेसबुक पे फेमस था और फेसबुक ने उसके पेज को ही क्या कर दिया, बैन। क्यों बैन कर दिया, रीजन क्या दिया उन्होंने? रीजन ये दिया कि ये एक इंडियन कंपनी है और इंडियन कंपनी कहाँ पे बहुत ज्यादा ग्रो कर रही है, यूएसए में। इसके कस्टमर यूएसए में बहुत ज्यादा हैं जी, इस पेज को ही बैन कर दो।
भाई साहब लाखों करोड़ की कंपनी एक सेकंड में ज़ीरो होगी। सिंपल गवर्नमेंट पॉलिसी, सामने एक पॉलिसी बनी कि ये कंपनी यहाँ चलेगी नहीं, उससे फिर लेकिन आज के दिन उसने एक नया, ये कंपनी तो उसकी डूब गई, फिर उसने ज़ीरो से बिल्ड करके अपने एक शायद स्टेज नाम की कंपनी बनाई और 300 करोड़ की वैल्यूएशन फिर वो दोबारा लेके चला गया। बंदे में दम होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, डूब गया बंदा। उसने जैसे आज के दिन ये आपके डिज्नी हॉटस्टार हैं, नेटफ्लिक्स हैं, ये एक ऐप है ना जो अलग अलग कंटेंट देते हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म, तो उसने दोबारा एक नया अपना ओटीटी प्लेटफॉर्म बनाया और लैंग्वेज वाइज बनाया कि जैसे कि अगर आप हरियाणा में हरियाणा शो देखना चाहते हो तो उन्होंने हरियाणवी शो स्पेशल बनाए। और उसने बताया कि जब मेन कोई वेब सीरीज बनती है, जैसे सोनी लिव में एक रॉकेट बॉयज बने तो चालीस करोड़ रुपए लगते हैं, कह रहे हैं हम अपनी वेब सीरीज में आठ से दस लाख या बीस लाख रुपए लगाते हैं और एक वेब सीरीज बना देते हैं और बहुत बढ़िया कमाई कर लेते हैं, और तीन सौ करोड़ की वैल्यूएशन वो लेके गया है। तो मेन पॉइंट ये है कि आपको नहीं पता कि आपके बिजनेस में कब क्या चेंज आ जाए, लेकिन आप बिजनेस में ग्रो भी बिजनेस एनवायरनमेंट के कारण करोगे, डूबोगे भी बिजनेस एनवायरनमेंट के कारण। तो आसपास ध्यान से देखते रहो आंखें खोल के कि बिजनेस में कब क्या और कैसे हो रहा है। अब इसको ही डीप में पढ़ना, देखो बिजनेस एनवायरनमेंट टोटल है उन सब इंडिविजुअल्स या इंस्टीट्यूशंस का, बाद में पढ़ेंगे कौन से इंडिविजुअल्स और इंस्टीट्यूशन और अदर फोर्सेस का जो क्या कर रहा है, affect overall atmosphere of the business. अब याद रखना है ये जो इंडिविजुअल है ये डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं और जो अदर फोर्सेस है वो इनडायरेक्टली इंपैक्ट करती है। मेन तो अदर फोर्सेस पे आज नहीं तो कल पूरा का पूरा टॉपिक होगा जिसपे डायमेंशंस कहते हैं, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा चांसेस है पेपर में इस पे डायमेंशंस पे क्वेश्चन आएगा ही आएगा। कुल मिला के अदर फोर्सेस कौन सी है, पांच, economic, social, political, legal and technological. बेटा बिल्कुल एक एक एग्जांपल के साथ बताऊंगा, केस स्टडी आनी आनी है इस पे, और केस स्टडी आनी है, याद रखना है इस पे। मैं पहले कह रहा हूँ बेटा बीएससी में फिफ्टी टू सिक्सटी मार्क्स की केस स्टडी है, और अभी एक स्कूल ने शायद एसडी ने नहीं दी, होली एंजल्स ने दिखा दिया कि किसे कहते हैं केस स्टडी, और शायद शार्डन ने भी दिखा दिया। और मेन विड्स मेन बोर्ड्स के पेपर में भी आपको दिख जाएगी कि मेन बोर्ड्स के पेपर में fifty to sixty marks is of case study, और आप खुद देख लेना ना पिछले दो तीन साल के पेपर, आपको पता चल जाएगा है बेटा। हाँ, तो इसीलिए बेटा जिसे सिंपल कंसेप्ट याद नहीं है वो केस स्टडी कर ही नहीं सकता। तो फिलहाल कुछ चीजें बिजनेस को डायरेक्टली इंपैक्ट करती है, वो कौन है, कंज्यूमर, सप्लायर्स, कॉम्पिटिटर और गवर्नमेंट। तो ये हो गया मीनिंग। भैया आज क्या करा रहे हो? मीनिंग के बाद सीधा क्या समझाता हूँ, फीचर्स। टाइम बचा तो क्या अभी शुरू कर देंगे डायमेंशंस। पहले फीचर्स समझ लें। कुल मिला के सात फीचर्स है और रेलेवेंट तो डायमेंशंस ही हैं। मुझे लग रहा है एक वो लेक्चर में चैप्टर में खत्म करा दूंगा, है ना। फिलहाल के लिए तो जरा वो पढ़े हम खाली फीचर्स। क्या फीचर्स हैं हमारे बिजनेस एनवायरनमेंट के, एक एक करके। बेटा दो तो मीनिंग ही क्लियर है। बिजनेस एनवायरनमेंट सम टोटल है एक्सटर्नल फोर्सेस का। एक्सटर्नल फोर्सेस का मतलब जिसे आप कंट्रोल नहीं कर सकते। बताओ कंपटीशन चेंज हो गया, आप चाह के भी कुछ कर सकते हो क्या? अब गुस्सा आ रहा है एयरटेल के ऊपर, फॉर एग्जांपल एयरटेल को जियो के ऊपर गुस्सा आ रहा है, सर फोड़ देगा क्या अंबानी जी का? नहीं कर सकता भाई, कंपटीशन है। गवर्नमेंट ने आपका प्रोडक्ट बैन कर दिया, कर सकते हो क्या कुछ? जैसे मेरठ में अभी वो मथुरा में अभी तक जब करंट गवर्नमेंट नहीं थी तो मीट और ये चीजें लीगल थी, जिसका मीट का बिजनेस था एकदम योगी जी ने कहा जी आज के बाद मीट का बिजनेस नहीं चलेगा। कर सकते हो क्या कुछ? कुछ, कुछ नहीं कर सकते। It is the sum total of external forces. कुछ फोर्सेस आपके धंधे को डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं, कुछ इनडायरेक्टली। जो डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं उन्हें स्पेसिफिक फोर्स कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? स्पेसिफिक फोर्स। भैया एग्जाम्पल वही जिनसे आप डे टू डे मिलते रहते हो, कंज्यूमर, सप्लायर, है ना, कॉम्पिटिटर, ये आपको फिर भी डे टू डे मिल सकते हो। और मेन है जनरल फोर्सेस जो आपके बिजनेस को इनडायरेक्टली इंपैक्ट करती है, जिसे हम डायमेंशन के नाम से भी कहते हैं। भैया वो कौन कौन सी है? वो कुल मिला के पांच डायमेंशन है, economic, social, political, legal and technological. दो पॉइंट तो काम खत्म हो गया, ऐसे पढ़ते हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या है? Totality of external forces. Second क्या है? Specific and general forces. पहले टोटलिटी वाला पढ़ते हैं। Business environment is the sum total of all external forces that directly or indirectly influence the working of a business enterprise, जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आपके धंधे को इम्पैक्ट करती है। और सेकंड में क्या कहा? Specific and general forces. Specific में क्या लिखा? जैसे कि इन्वेस्टर, कस्टमर, कॉम्पिटिटर, सप्लायर, जो आपको कैसे मेन पॉइंट कैसे इंपैक्ट करेगी डायरेक्टली। और जनरल में क्या कहा? Social, political, legal and technological, जो आपके बिजनेस को कैसे इंपैक्ट करेगी इनडायरेक्टली। क्या बात समझ में आई है? फर्स्ट और सेकंड पॉइंट क्लियर है। अब वो सोचते हैं कि हमारे बिजनेस एनवायरनमेंट के फीचर क्या है। मैं दो तीन बातें कर लेता हूँ फिर दिखाऊंगा। क्या मेरा बिजनेस एनवायरनमेंट कॉन्टिन्यूसली चेंज होता रहता है या नहीं होता रहता? और बेटा अगर आपने अपने आप को चेंज के अकॉर्डिंग अडेप्ट नहीं करा तो आपका डूबना कंफर्म है। कोई कंपनी अगर ग्रो कर रही है तो उसके पीछे का एक ही रीजन है, वो टाइम के साथ अपने आप क्या लेके आते रहती है, चेंजेस। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, मैं दो तीन एग्जांपल्स अभी बिल्कुल नहीं, वो वाले तो दूंगा ही। मैकडी, मैकडी का तो एक कॉमन एग्जांपल है। वो इंडिया में अपने आप को सरवाइव करने के लिए आलू टिक्की उन्होंने क्या करा, इंट्रोड्यूस, क्योंकि उन्हें पता था कि इंडिया वाले आलू टिक्की के बहुत फैन है, तो उन्होंने आलू टिक्की बर्गर ले आए। भाई साहब है तो बर्गर ही, लेकिन है नहीं, आलू टिक्की मिल जाता है कितनी जगह, मुझे अच्छे से याद है बेटा, मुझे तो मैं बच्चों को समझा रहा था, एक बच्चे ने मुझे कहा, वो भी बनिया या गुप्ता ही थी, तो कहने लगी सर हम भी पेरिस गए थे, घर वालों को नॉन वेज खाना नहीं था, तो मैकडी में हमने पता क्या ही खाया था सर, आलू टिक्की बर्गर खाया था। ठीक है ना, तो ऐसी बात नहीं है कितनी है, डिपेंड अपॉन किस एरिया में है, हर एक जगह। हाँ ये सच्चाई, ये सच्चाई है, दिस इज फैक्ट। तो फिलहाल ये मैकडी का एग्जांपल छोड़ो, मैं तो चेंजेस की बात कर रहा हूँ। अभी नोकिया तो बेटा डूब ही गया, नोकिया का तो क्या ही कहना है। 2005 में हाईएस्ट सेलिंग फोन था, वो डब्बे वाले फोन चलते थे, हाँ जितनी मर्जी घेर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं। और मैं कह रहा हूँ जिंदगी में सबसे बढ़िया फोन था, सही बताऊँ तो सबसे सत्यानाश फोन है ये एंड्रॉइड और एप्पल के। क्यों? टाइम वेस्टेज। जो सोशल मीडिया ने आपकी क्या बात करूँ, जब हमारे जैसे मतलब जिन्हें पता है कि ये टाइम वेस्टेज है, खाली होने पे यही फोन हाथ में आता है, जो कि इससे बड़ा एडिक्शन लाइफ में कोई है नहीं। नोकिया में ऐसा एडिक्शन तो नहीं था, उसमें बस एक स्नेक वाला गेम होता था, उसका जरूर एडिक्शन हो, है ना, वो स्नेक वाले गेम का एडिक्शन जरूर था, लेकिन जिंदगी बहुत सही थी ना, फालतू की टेंशन, ये इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, फेसबुक, तुम तो खैर अब फेसबुक से उठ चुके हो अब, अब तो तुम इंस्टा और स्नैप पे ज्यादा हो, व्हाट्सएप, और इससे भी ऊपर कोई नया ऐप आ गया कि स्नैपचैट का भी नया कोई नया नया मार्केट में ऐप आया हो, है ना। तो बेटा आप ये देखो, उस समय 2005 में ये फोन बहुत बिकते थे, लेकिन ये फोन क्यों डूब गए? 2006-7 में एंड्रॉयड आया मार्केट में, वो अपने फोन में कैमरा भी दे रहा है, वो अपने फोन में म्यूजिक प्लेयर भी दे रहा है, वो अपने फोन में नए से नए गेम भी दे रहा है। फोन से क्लॉक का काम तो खत्म ही हो जाता है। आप ये देखो, एक मार्केट, एक फोन की मार्केट ने कितनी मार्केट का धज्जियाँ उड़ा दी। पहली बात, लोग अलग से गेम खेलने के लिए जाते थे, वो सिक्के वाले उस पे एक एक दो दो रुपए के कॉइन दे के टेकन थ्री वगैरह खरीदने, है ना, उसका मजा अलग था। लेकिन बेटा मार्केट खत्म। हाँ दस रुपए में एक घंटा टेकन थ्री के भाई साहब बजा रखे हैं वहाँ पे। मतलब बेटा वो दिन भी क्या दिन थे, क्या बताऊँ मैं। गेम, कैमरा पहले लोग अलग से लेके घूमते थे, आज के दिन जब से ये फोन आया भाई साहब सारे सेल्फी क्वीन बन के रह गए, तो कैमरे की मार्केट खत्म होगी। पहले जनरली हर एक के पास क्लॉक होती थी, घड़ी। आज के दिन में लग रहा है बहुत कम बच्चे होंगे जिन्होंने क्लॉक, बहुत कम है जिन्होंने क्लॉक का इस समय यूज कर रहे हैं। आप ये देख रहे हो ना, इस मार्केट ने जो ये एंड्रॉयड वाली मार्केट आई, कितनी सारी मार्केट खत्म कर दी। और मेन पॉइंट, नोकिया का तो धंधा ही खत्म कर दिया उसने। लेकिन बेटा वो चली नहीं ना वो, अब उसने इतना लेट हो गया बेटा, टाइम पे अपने आप को चेंज कर लो, बहुत जरूरी है ये, तुम्हारे पे भी लगती है बात। अभी तो तुम सीरियस नहीं हो लाइफ में। हाँ लाया नहीं ना।
अब मेन पॉइंट ये है
क्या नाम था? बिका वो टाइम टाइम चला नहीं।
बेटा, मेन पॉइंट क्या है, मुद्दे की बात, टाइम के साथ अपने आप में क्या ले आओ, चेंजेस, नहीं तो नोकिया की तरह डूब जाओगे और फिर बाद में ये कहते फिरोगे हमें तो पता ही नहीं चला हम क्यों डूबे। क्योंकि नोकिया के सीईओ के आखिरी स्टेटमेंट ये थी, कह रहे सर हमें तो समझ नहीं आया कहाँ डूब गया मैं। तो मैं उसके सीईओ को कहूँगा इधर समझ बात को, क्या समझाऊँगा कि भाई ये कंसेप्ट है डायनेमिक, अपने बिजनेस इन्वायरमेंट को ध्यान से देख, अगर टाइम के अकॉर्डिंग तो चेंज नहीं होगा तो तेरा धंधा डूबेगा ही डूबेगा। और ये उसके वर्ड्स हैं सच्चाई में, आखिरी में कहना आसान है भाई साहब, कितने मिलियन डॉलर की कंपनी जब बंद होने वाली हो ना, उसके सीईओ से पूछो उसके दिल पे क्या भाई साहब इतना बड़ा धंधा इतना बढ़िया चल रहा था, एकदम क्या हो गया कि धंधा ही बंद हो गया। सिंपल, उसने अपने आप को टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करा। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, बाकी जैसे ये फेसबुक है, ये जो इंस्टा है, ये व्हाट्सएप है, ये देखो छोटे छोटे चेंजेस लाते हैं टाइम पे, वरना लोग बोर हो जाते हैं। वो बेटा फेसबुक तो मार्क जुकरबर्ग का है ना, उसने देखा कि ये बहुत उछल रहे हैं दोनों, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप दोनों ही खरीद लिए भाई साहब। बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है, उस पर इतना पैसा था, उसने दो मिनट नहीं लगाए खरीदने में। अब इंस्टाग्राम देखो, टाइम पहले रील का फंक्शन कोई था उसमें, अभी कुछ साल पहले जैसे टिकटॉक बंद हुआ इन्हें समझ में आया ये लोग खाली हो गए, यूट्यूब पे शॉर्ट्स आ गए। उन्होंने ये देखा कि भाई जो ये small content market consuming public है ना, आज की यंग जनरेशन, इन्हें दो दो मिनट की वीडियो बहुत अच्छी लगती है, ये टारगेट ऑडियंस है, लाओ भाई साहब रील लाओ। टिकटॉकर सारे यहीं आ गए, पहले टिकटॉकर वहाँ मुजरा करते थे, अब यहाँ आके करने लग गए, है ना। लेकिन उनका धंधा तो चल गया ना रील्स। फिर इन्हें लगा यार कुछ कमी हो रहा है, फिर ये नया कंसेप्ट ले लाते रहते हैं, वो पता नहीं क्या है आज के दिन। अपने नोट्स लिखो भाई साहब, हैं, अपने नोट्स लिखो कैसा फील कर रहे हो, लोग वो करना शुरू कर रहे हैं। व्हाट्सएप पे ही पहले डिलीट का ऑप्शन नहीं था मैसेज, अब डिलीट फॉर एवरीवन का ऑप्शन आ गया कि दो पाँच गाली लिखो, शांति मिल गई, उड़ा दो भाई। सबसे बढ़िया तरीका है रात को लिखो, वो देख ही नहीं पाएगा। है है ऐसा भी है क्या, ये नहीं पता मुझे। हाँ ये होगा वो एंड, एंड्रॉइड वाले एक और पक्के होते हैं, ये लूपहोल्स निकालते रहते हैं। अच्छा डिलीट किया था, पेड पेड भी अलाउ नहीं होने की एप्पल में, तो ऐसे अगर डिलीट होगी वो वैसे ही, इसीलिए उसमें फंक्शन इतने हैं। हाँ लेकिन बेटा ये अलग अलग एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये टाइम पहले लोग बाग न्यू ईयर या व्हाट्सएप का मैसेज हजार कंटेंट है तो हजार के हजार कंटेंट को फॉरवर्ड कर देते थे। अब उन्होंने फॉरवर्ड पे भी रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि भाई पाँच नहीं है, अच्छा ऐसे है क्या? कितनी जगह पाँच की रिस्ट्रिक्शन है, कितनी जगह तीस की? भाई सही में करना है तो विश करो, ये ड्रामेबाजी ना करो फॉरवर्ड फॉरवर्ड वाली। तो ये पॉइंट है, बहुत सारी चीजें, ठीक है ना। तो डायनेमिक है हमारा बिजनेस एनवायरनमेंट, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज कर लोगे तो सर्वाइव कर जाओगे, वरना डूब जाओगे। बहुत एग्जाम्पल दे दिया। दूसरी बात, आप किसी की भी प्रैक्टिकली बिजनेस केस स्टडी सुन लेना, किसी की भी, होटल वालों की सुन लेना, जिन्होंने नया बिजनेस स्टार्ट करा उन्होंने सुन लेना, वो पता क्या कहेंगे, हमारा धंधा 2019 और 20 में फ्लरिश करता था बढ़िया, फिर एकदम अप्रैल 2020 में हमारा बिजनेस डूब गया या बिजनेस पे ताला ही लग गया। क्यों लग गया? क्योंकि क्या आ गया? Covid. This is the uncertainty in business. पता नहीं भाई साहब धंधे में कब कल को क्या हो जाए, चीजें सही चल रही हो, चीजें कभी भी डूब सकती हैं। मैं सबसे ज्यादा बताऊं किस पे इम्पैक्ट आया, मतलब बहुत सारे हैं, मैं लेकिन जो मेरे खुद के रिलेटिव्स हैं जिनका बिजनेस है, उनका स्कूल ड्रेस का बिजनेस है, ठीक है। अब स्कूल ड्रेस में क्या हुआ होगा भाई, स्कूल ड्रेस ये तो है नहीं कि भाई अप्रैल में मैन्युफैक्चरिंग होगी या मार्च में मैन्युफैक्चरिंग होगी, उसकी मैन्युफैक्चरिंग पहले ही हो जाती है नवंबर दिसंबर में, माल भर के रखा जाता है अनलिमिटेड, और मार्च में उसकी डिस्पैचिंग होती है, हैं खुद की, मार्च में अब उसकी डिस्पैचिंग होती है। अब मार्च में ही पंद्रह मार्च सोलह मार्च को एकदम न्यूज आ गई जी कि कोविड आने वाला है, कोविड आने वाला है, आने वाला है, आने वाला है, खतरा है, खतरा है, खतरा है, खतरा है। तो जितना माल बनाया था कुछ बिका ही नहीं, सारा का सारा जितने भी करोड़ों का माल था वो ऐसे ही स्टॉक रह गया। अप्रैल मई जून लॉकडाउन लग गया, फिर लॉकडाउन तो खुल गया लेकिन तुम्हारे स्कूल नहीं खुले, स्कूल फिर भी बंद रहे। हाँ स्कूल खुल गए तो दिसंबर जनवरी में दोबारा स्कूल खुलने शुरू हुए, तो इन्होंने दोबारा माल बना लिया भाई साहब, पुराने वाला इतना बिका नहीं, अब वो रहा भाई साहब, अब बढ़िया ऑर्डर आएँगे, अब तो एक डबल डिमांड निकलेगी। फिर सेकंड वेव आ गई अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, धंधे से कह दिया फिर आज के बाद तो उधार पे माल ही नहीं बनाना भाई साहब, पैसा दो तब माल बनेगा, अदरवाइज माल नहीं बनेगा। ये बेटा नहीं, मैंने तुम्हें बताया, मेरे पे तो बहुत एग्जाम्पल है। दूसरा एग्जाम्पल होटल इंडस्ट्री, एक जानकार है, मतलब आपको पता है मैं क्लासेस लेने जाता हूँ तो वहां पे एक स्टूडेंट मिला, उसका पहले होटल का इंडस्ट्री में, उसके देहरादून में होटल्स थे। कहा सर मेरा मन था मसूरी में भी होटल चलाऊंगा अपना। कह रहा है फरवरी 2020 में एग्रीमेंट किया कि अप्रैल 20 से लेके अप्रैल 21 तक ये होटल मेरा लीज पे।
कह रहा वहीं लॉकडाउन लग गया, सारे पैसे बर्बाद, कोई भी नहीं गया। बेचारे ने लिया भी उसी साल के लिए था, कह रहा करना ही नहीं आज के बाद ये धंधा। एक और धंधा बेटा मेरे पे तो बहुत एग्जाम्पल है, मैं मतलब अनसर्टेनिटी, धंधे में कमाई बहुत ज्यादा है, ग्रोथ बहुत ज्यादा है। एक और एग्जाम्पल सुन लो। एक बंदा है भाई साहब, उसने अपना नया नया रेस्टोरेंट और बार का धंधा चलाया, 2019 में धंधा बनाया। बेटा 2020 में सबसे पहले बार को लॉकडाउन नहीं भाई साहब, खुलने का ही नहीं। जब बाकी सब कुछ खुल गया, रेस्टोरेंट में स्पेसिंग वो अलाउ ही कहाँ थी। हाँ एक एक सीट छोड़ के चलाओ जी, हुक्का बंद कर दिया गवर्नमेंट ने, इलीगल कर दिया पूरे इंडिया में। हुक्के का धंधा चल रहा था, इलीगल है आज के दिन हुक्का कितने एरिया में। बेटा मैं बता रहा हूँ ना कि बिजनेस इन्वायरमेंट अनसर्टन है, कुछ पता नहीं कब क्या हो जाए। तो बेटा अनसर्टेनिटी है, डायनामिक है। आपसे पूछ रहा हूँ क्या धंधा करना इजी है या बड़ा मुश्किल है इन सारी चीजों को देखते हुए? कभी नया कॉम्पिटिटर आ जाता है, कभी कस्टमर की प्रेफरेंस चेंज हो जाती है, कभी गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज हो जाती है, कभी ये पता चला कोविड आ गया, भाई दिमाग खराब कर रखा है, धंधा कर लो या इन्हें डील कर लो। तो बिजनेस इन्वायरमेंट अपने आप में क्या है? कॉम्प्लेक्सिटी इन नेचर। भाई साहब बहुत कॉम्प्लेक्स है धंधा करना, जितना इजी तुम समझ रहे हो ना, एक बार धंधे वाले इंसान, मैं कह रहा हूँ पढ़ना कौन सा आसान है, पढ़ना भी दिक्कत की बात है, है ना। धंधे में चलो कॉम्प्लेक्सिटी है, डायनेमिक है, अनसर्टेनिटी है, लेकिन ग्रोथ बहुत ज्यादा है जिसका धंधा सही सेट हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक बार कस्टमर बेस बन जाए, एक बार आपका नाम बन जाए क्वालिटी का, फिर तो बेटा गले पे बैठ के पैसे कमाने कोई दिक्कत की बात नहीं है, फिर तो अपने आप ही वो बिजनेस की सेल्स चलती रहती है। लेकिन हाँ ये कमियां हैं कुछ, जो कमी है तो वो कमी है। और पहली बात, वैसे बिजनेस को टैबू माना जाता था आज से 2-3 साल पहले तक, लेकिन जब से शार्क टैंक आया, जो ये नई जनरेशन है, ये समझ गए भाई साहब हमें तो बेवकूफ बना रहे थे आज तक। अंधा पैसा सच्चाई में धंधे में ही है। खुद कब तक कितना पैसा, बेटा वो अपना ही काम हो गया, यूट्यूब पे भी वो अपना ही काम ही तो कर रहे हैं, कर तो वो भी धंधा ही रहे हैं। हाँ कर तो वो अपना धंधा ही रहे हैं। लेकिन मैं उसकी बात भी बता दूं, जो आप घूम भी रहे हैं और पैसे भी कमा रहे हैं, ट्रैवलिंग देसी करके एक चैनल है, पहले भी बताया था मैंने, उसने अपना करियर क्विट कर दिया अभी 1 2 3 महीने के लिए, कह रहा मैं नहीं बना रहा भाई साहब वीडियो वीडियो, और वो खाली घूमने की बनाता था, जैसे आपने कहा घूम भी रहे हैं और पैसे भी कमा रहे हैं। उसने अपना पर्सपेक्टिव बताया, कह रहा अगर तुम घूमने जाओ और मैं तुम्हें कह दूं डेली बेसिस पे एक फोटो खींच के इंस्टाग्राम पे अपलोड करनी है हाई क्वालिटी की, तो घूमना घूमना नहीं स्ट्रेस बन जाएगा। कह रहा है मेरे लिए घूमना तुम्हें तो लगता है कि मैं घूम रहा हूँ, मैं कैमरा लेके घूम रहा हूँ जिंदगी भर कि यहाँ से शॉट लूं, यहाँ से शॉट लूं, यहाँ से शॉट लूं, फिर उसकी एडिटिंग करूं, फिर उसे अपलोड करूं। जनता तो कह देगी भाई साहब अपनी फैमिली के साथ घूम रहा है, पैसे भी कमा रहा है, मजे ले रहा है। तो पर्सपेक्टिव की बात है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचूंगा, वो कहेगा भाई साहब मुझे पता है ना कितना सरदर्दी वाला काम है, लेकिन पैसे भी तो कमा रहा है, बिना सरदर्दी के तो कोई पैसे नहीं कमाता। तुम जॉब भी करोगे, पढ़ भी रहे हो, सच्चाई तो ये है जितने बच्चे भी पढ़ रहे हैं एक ही रीजन से पढ़ रहे हैं, पैसे कमाने के लिए या शादी करनी है कल को। घर वालों ने जबरदस्ती कह रखा है बेटा ये ले डिग्री लिया तभी तेरा कुछ होगा जिंदगी में। मन तो किसी का नहीं कर रहा पढ़ने का, या है किसी का मन सर आज ना सुबह से पढ़े नहीं थे, हैं मतलब बेसिक होना मैं समझा, लेकिन कौन पढ़ रहा है नॉलेज के लिए? तुम मैं ये बता दो, तुमने इलेवेंथ में जो पढ़ा तुमने सही में नॉलेज के लिए पढ़ा? अगर नॉलेज के लिए पढ़ा होता ना, है कैसा कि हम नॉलेज के लिए पढ़ लें। बेटा अब आपके ऊपर है, BST में आप जितने भी चैप्टर पढ़ रहे हो, आप कोई भी केस स्टडी पढ़ लो एक साथ में। जो केस स्टडी होती है अभी तो आई है कि प्रैक्टिकली बन जाओ, धंधे को जानो। क्या नहीं, 2015-16 से हो गया। और बेटा बीएससी आप जो बच्चा मैं इजी ले रहा है ना, मैं बता दूं, 15-16 में जब केस स्टडी आई ना, तो जो 15-16 तक कितने टीचर पढ़ा रहे थे उन्होंने बीएससी पढ़ाना छोड़ दिया आज के दिन। खाली केस स्टडीज को देखते हुए भाई साहब ऐसी ऐसी टफ केस स्टडी है, समझ ही नहीं आता कि क्या आंसर दिए जाएंगे, और बैच में बेइज्जती अलग हो जाएगी अगर केस स्टडी के आंसर ना निकले तो टीचर से भी। पहले डायरेक्ट क्वेश्चन आते थे, अब देख लो डायनामिक बिजनेस एनवायरनमेंट, करियर खत्म कर दिया केस स्टडी ने। सही चल रहा था धंधा, खाली रटवाना था, रटवाना खत्म, अब आपको समझाना पड़ेगा। तो फिलहाल बेटा बड़ा कॉम्प्लेक्स है, धंधा करना इतना आसान नहीं है। कितने पॉइंट हुए? पांच। अभी भी कितने रह गए? दो। कौन कौन से? एक है इंटर रिलेटेडनेस। भैया ये क्या इंटर रिलेटेडनेस? कह रहा है हमारा सारा का सारा बिजनेस एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। अफेक्ट होगा कुछ और, उसका इम्पैक्ट किसी और पे आ जाएगा। जैसे एग्जांपल दे रखा है, आज के दिन लोग बेटा सही में नए धंधे बन रहे हैं इसके ऊपर, अपनी हेल्थ को लेके बड़ा अवेयर हो गए। हम तो ऑर्गेनिक फूड खाते हैं, हमें तो अपनी कैलोरीज इंटेक कम करनी है, हमें तो अपनी फिगर मेंटेन करनी है, हम नहीं खाते ये बटर, हम नहीं खा। अब तो आजकल वो पीनट बटर चल रहा है भाई साहब, जो कैलोरीज जिसे कम, आपने सुना नहीं क्या पीनट बटर का बहुत मार्केट में डिमांड है? भाई साहब बटर नहीं पीनट बटर। मैं कहूँ ये क्या नया कंसेप्ट है, मुझे तो पता ही अभी चला कि भाई साहब वो पीनट बटर है ना भाई, कैलोरीज, कैलोरीज इंटेक कम करनी है। तो आज के दिन जितने लोग हेल्थ के बारे में अवेयर हो रहे हैं, उससे इम्पैक्ट क्या आ रहा है? जो ऑर्गेनिक फूड की मार्केट है वो क्या कर रही है? ग्रो कर रही है। That is inter relatedness. सब ऑर्गेनिक अब वो कोई यस कोई कोल्ड ड्रिंक की बात नहीं करता जी, हम एक सॉफ्ट ड्रिंक कौन सी लेके आए हैं? हर कोई हर कोई कि no sugar no sugar no sugar, इसमें शुगर नहीं होगी, इसमें कैलोरीज नहीं होगी, हम इसमें ऐसे हर्ब डाल रहे हैं, फलाना ढिमकाना, यही चल रहा है। और ये फैक्ट है, धंधे चल रहे हैं उनके। लोग जब कैफे में जा रहे हैं, ला भाई ले आ तू डेढ़ सौ दो सौ रुपए की ला कोल्ड ड्रिंक ही ले आ, कोई दिक्कत नहीं, कैलोरीज नहीं है ना, दिखावा एक तो। दो बंदों ने अगर भाई साहब हाई क्लास स्टेटस में बैठना है, मैं तो कैलोरीज इंटेक ही नहीं करता, मैं भी नहीं करता, मन कोल्ड ड्रिंक पीने का कर रहा हो वो दिखावे के चक्कर में, अच्छा तू भी नहीं लेता मैं भी नहीं लेता भाई। मतलब आप ये देखो, धंधा बड़ा है ऑर्गेनिक का आज के दिन, बहुत बढ़िया धंधा चल रहा है। इंटर रिलेटेडनेस आज के दिन सारे ऑर्गेनिक टाइप बिजनेस ही चल रहे हैं, सारे के सारे जितने भी आप देख लोगे। तो दिस इज, और धीरे ये फैक्ट है, आगे आने वाले टाइम में कोल्ड ड्रिंक की मार्केट कम होगी। जितना लोग हेल्थ के बारे में क्या होंगे, अवेयर होंगे, जितना वो आप सोचोगे ऑर्गेनिक फूड उतनी ज्यादा क्या करने वाला है, ग्रो करने वाला है। क्लियर है? लास्ट पॉइंट और हमारा फीचर्स खत्म। और वो क्या है? रिलेटिविटी। भैया रिलेटिविटी क्या है? जब भी कोई चेंज आता है धंधे में, वो चेंज एक के लिए अपॉर्चुनिटी और एक के लिए थ्रेट होता है। भैया जैसे कि समझाऊंगे, चलो कोविड की बात ही कर लेते हैं, मेरे पे तो अनलिमिटेड एग्जांपल है। कोविड मैंने थ्रेट बताया, hotel industry bye, manufacturing dresses bye, restaurant bar bye, भाई साहब धंधे डूब गए चलते चलते लोगों के। मेडिकल मजा आ गया भाई, हमेशा ही आते रहने चाहिए, कोई दिक्कत की बात कोई है, हम ही चलेंगे। मेडिकल के साथ प्रोविजनल स्टोर वाले लोगों ने घर बैठ के क्या खाए हैं पूरे के पूरे दिन, लाओ भाई साहब कभी ये पकोड़े बना दो, कभी वो पकोड़े बना दो, आटे की सेल भी बढ़ गई, अपना दूध की सेल भी बढ़ गई, मक्खन की सेल भी बढ़ गई, पूरे मजे कमाए भाई साहब घर बैठ बैठ के उन्होंने बहुत सेल। अमूल बटर वालों से पूछो, अमूल वाला कह रहा है जी मेरी तो डिमांड बढ़ गई कोविड के समय पे, लोग खाली बैठ के खाली करेंगे क्या, खाएंगे पिएंगे। कह रहा हमने तो भाई साहब बहुत प्रोडक्शन करी, हमारी तो सेल्स बहुत बढ़ गई। ये तो एक सिंपल बात है, लेकिन एक जो सबसे बड़ा बंदा मजे लेके चला गया कोविड के, जिसने अलग ही लेवल पे यूज कर लिया कोविड को, हाँ जूम इंडस्ट्री, जो ये जूम है और, और जी मीट, जी मीट मुझे लग रहा है फिर भी इतना नहीं चला, जी मीट तो पहले से भी था,
जब तुमको लोग परेशान कर रहे थे।
लेकिन जी मीट में भी बहुत कमियां हैं। मैंने जी मीट एक, जी मीट इतना अच्छा इंटर यूजर इंटरफेस नहीं है उसका, यूजर फ्रेंडली नहीं था उतना। एक आधे दिन मैंने भी यूज किया, कितने बच्चे जी मीट को ज्वाइन ही नहीं कर पाए, उसी समय जी मीट से किस पे आना पड़ा, जूम पे। आप देखो ये कैसी कंपनी, बताओ कोई सोच सकता था ऐसा भी चलेगा कभी जिंदगी में? हाँ, ये कुछ महीने पहले थी मार्केट में, लेकिन ये चाइना वाला इंसान ही है, या तो इसे पहले ही पता था कोविड आने वाला है।
इसे पहले ही पता था भाई साहब ये स्यापा होगा, एक ऐप चाहिए होगा जिसके थ्रू मीटिंग्स हो सकती हैं हैं? इसने तो पता नहीं कितने हजार करोड़ की वैल्यूएशन कमा ली भाई साहब, नेक्स्ट लेवल। अब तो भाई साहब यूज टू हो गया ना, हर कोई जूम जूम जूम, कोई भी कॉन्फ्रेंस करनी हो, वीडियो कॉलिंग करनी हो तो वीडियो कॉलिंग भी भाई साहब, अगर हमें पांच लोगों, चार पांच लोगों को कितनी बार मीटिंग करनी होती थी ऑफिशियल, तो हम भाई साहब व्हाट्सएप छोड़ जूम पे आते हैं भाई साहब, इतनी बड़ी लत लग गई थी जूम की, अच्छा जूम डाउनलोडेड है। तो आप ये समझ रहे हो, एक चेंज बिजनेस एनवायरनमेंट है, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज ले आओ, अंधा पैसा कमा के जाओगे, फर्स्ट मूवर एडवांटेज बन के ले गया ये। जूम छोड़ो, बायजूस अनअकैडमी मजे लेके चले गए, वो मतलब कोई इतना नहीं पूछता था जितनी ग्रोथ इनकी कब होगी कोविड के बाद। तो बेटा ये सारे के सारे मैंने समझा दिए, इंटर रिलेटेडनेस, डायनामिक नेचर, और आखिरी के तीन कौन से समझाए, अनसर्टेनिटी, कॉम्प्लेक्सिटी एंड रिलेटिविटी। बेटा एक बार रीड आउट कर लो, कोई डाउट है पूछ लो। मीनिंग और फीचर्स आज हमने कंप्लीट कर लिया।